चर्चा में मेरे साथ BJP के वरिष्ठ नेता हैं सुधांशु मित्तल। NDA यानी कि महायुति से ही एक और अहम मेहमान राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं शिवसेना एकनाथ शिंदे गुट के कृष्णा हेगड़े। Congress की राष्ट्रीय प्रवक्ता रागिनी नायक जुड़ेंगी। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता मनोज काका मेरे साथ जुड़ चुके हैं। मुंबई से वरिष्ठ पत्रकार संदीप सोनवलकर और राष्ट्रीय राजनीति पर वो भी नजर रखते हैं, पर ज्यादा नजर रखने वाले विजय त्रिवेदी मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तो चर्चा होनी थी महाराष्ट्र की, चर्चा का विषय बन गया है Milkipur. सुधांशु मित्तल की जी पिटीशन, एक याचिका लंबित पड़ी है हाईकोर्ट में। याचिका कैसी है, एक साल से सुनवाई नहीं हुई। याचिका इस बात की कि भाई नोटरी का लाइसेंस एक्सपायर कर गया था, याचिकाकर्ता कह रहा है वापस ले लूंगा। इन सब बातों का संज्ञान नहीं लिया क्या चुनाव आयोग ने? बस लकीर का फकीर बन गया कि जी मामला कोर्ट में लंबित है तो चुनाव नहीं कराएंगे।
संदीप जी, अच्छा होता कि जब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी ना, तो ये जवाब आप Election कमीशन से पूछते हैं, क्योंकि मेरे से आप इसका जवाब पूछ रहे हैं, मुझे कोर्ट की सुनिए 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 जरा मेरी,
हम्म, पूछा गया सवाल एक लाइन में कहा, नहीं नहीं एक लाइन में जवाब दे दिया कि कोर्ट में मामला पेंडिंग है।
उसके बाद दूसरी लाइन भी पूछी जा सकती थी कि क्या वहां पे कोई स्टे ऑर्डर है, नहीं है, क्या है, क्या ऑर्डर है, है ना। ऐसा नहीं है, जब आपको पूछना होता है तो सब लोग पूछते हैं, जब नहीं पूछना होता है तो फिर आप हमसे पूछते हैं। भाई Election कमीशन जो है, Election कमीशन जाने ना, Election कमीशन के कार्य के बारे में जवाबदेही भाजपा की कैसे हो जाएगी? ये तो, ये तो बहुत ही मुझे लगता है आप हमारे साथ अन्याय कर रहे हैं। वो एक स्वायत्तता संस्था है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है।
नहीं, ये तो विपक्ष के आरोप हैं। विपक्ष आरोप लगा रहा है कि चुनाव आयोग जो BJP को सुनिए ना, तो उनका जवाब, मतलब आप भी तो आरोप लगाते हैं तो उनसे वो जवाब की उम्मीद रखते हैं, अपेक्षा रखते हैं।
नहीं, विपक्ष का कुछ भी होता रहे, सुनिए
विपक्ष कह रहा है चुनाव आयोग जो BJP को सूट करता है उस हिसाब से फैसले कर रहा है, बेमानी है ये आरोप।
चुनाव आयोग, चुनाव आयोग जो है, अगर भाजपा को जो सारी चीजें सूट करती हैं उसके हिसाब से फैसले करता तो 240 सीटें लोकसभा में थोड़ी आती।
हम्म।
अभी तो इन्होंने कह दिया ईवीएम खराब हो गई है, इनका क्या आप समझे नहीं, मतलब मैं किस बात का क्या जवाब दूं। मुझे लगता है कि गंभीर मुद्दों को ट्रिविलाइज करने का जो है ठेका ऑपोजिशन ले ले रखा है। अब अभी तक निष्पक्ष चुनाव हो गए थे लोकसभा के, राज्य अभी हरियाणा हारे तो ईवीएम का इशू आ गया था। तो इनको, इनके बेबुनियादी बातों को कहाँ जवाब देना चाहिए? मुझे नहीं लगता कि भाजपा को आ, ऐसी चीजों का संज्ञान भी लेना चाहिए।
नहीं नहीं, Milkipur कोई साधारण सीट नहीं है, कोई और सीट।
आप लेना चाहे जरूरी है और इलेक्शन कमीशन से पूछे भाजपा की कोई इसकी जरूरत है ना, ना, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
देखिए, आप इतने तजुर्बेकार व्यक्ति हैं सुधांशु भाई, आप इतने तजुर्बेकार व्यक्ति हैं।
देखिए, देखिए आप सेंसिटिव जी जी बोलिए,
देखिए, Milkipur एक साधारण सीट नहीं है, ये वो सीट है जो फैजाबाद अयोध्या लोकसभा क्षेत्र में आती है। वो अयोध्या जहां पर 22 जनवरी को इसी साल चुनावी साल में प्राण प्रतिष्ठा हुई, वो सीट आप हार गए। उसी सीट उसी सीट की एक विधानसभा पर चुनाव करवाने को चुनाव आयोग तैयार नहीं दिख रहा।
हम Milkipur नहीं हारे हैं।
ये महज संयोग है क्या?
अब आपने कह दिया संदीप जी, देखिए कयास तो आप कुछ भी लगा लीजिए, मैं बताऊं आप कयास कुछ भी लगा लीजिए।
हम्म
इस देश में न्यायपालिका नाम की भी एक चीज है और न्यायपालिका ने अपनी स्वतंत्रता को ठोक बजा के जनता के सामने रखा है। तो इसलिए कोई भी कार्य इलेक्शन कमीशन ऐसा नहीं करने वाली है जो कि सरासर असंवैधानिक या होगी या गैरकानूनी होगी।
आप तो सेफोलॉजिस्ट भी हैं चुनाव पर।
तो और मैंने कहा इसका जवाब हमसे क्यों पूछ रहे हैं भाई?
ए, ए, नहीं नहीं, मैं वैसे ही एक साधारण सी बात थोड़ा दर्शकों को अगर एक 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 मिनट, एक चीज मुझे ये बताइए ना सुधांशु मित्तल, और आप तो सेफोलॉजिस्ट भी हैं, आप चुनाव की बारीकियां और चुनाव की टेक्निकलिटीज और जो कानून है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट उन्नीस सौ इक्यावन है, भली बात ही आप जानते हैं, वॉकिंग टॉकिंग इंसाइक्लोपीडिया है।
नो, तो तो वो वो बताएगा ना, इलेक्शन कमीशन बताएगा ना।
मुझे एक चीज बताइए, दो साल ढाई साल हो गए, 22 अप्रैल 2022 को ये याचिका दाखिल की गई थी, जिसके खिलाफ याचिका हुई वो तो अब विधायक भी नहीं है, वो सांसद बन चुके हैं, बाकायदा ओथ भी ले ली, मतलब कोई भी फैसला भी आ जाए अवधेश प्रसाद पर तो अब कोई फर्क ही नहीं पड़ने वाला है। ये मतलब बाल की खाल निकाली जा रही है क्या? ये किस बात को लेकर? ये तो वैसे ही चुनाव की घोषणा कर दी जाती तो इसमें क्या अवैध हो जाता या क्या इलीगैलिटी हो जाती?
संदीप जी, मैंने फिर आपसे कहा, जब तक कि आप सारे कोर्ट के ऑर्डर इसमें क्या है क्या नहीं है जब तक नहीं पढ़ लें, तब तक किसी चीज के निष्कर्ष पर, निष्पक्ष वो निष्कर्ष पे आना ये जो है ये गंभीर बात नहीं है।
अवधेश प्रसाद अब विधायक ही नहीं है, अब तो वो सांसद बन चुके।
पहले देखिए ना कि कहीं सुने, मैं, मैं एक सेकंड, अरे भाई आप, आप, आप समझ ही नहीं रहे, विधायक होना हो, कोर्ट ने अगर कोई स्टे कर रखा होगा तो unless it is declared to be infructuous, how can something be done?
आप पहले कानून की व्यवस्था को तो कानून के हिसाब से देखिए ना।
चुनाव आयोग अदालत नहीं जा सकता था।
हाई कोर्ट के ऑर्डर की अवहेलना कोई करेगा ना?
चुनाव आयोग पार्टी नहीं बन सकता था इस मामले में।
नहीं नहीं, वो नहीं जा सकता है, क्योंकि जिसमें वो पार्टी नहीं है उसमें क्या जाएगा। अच्छा पहले देखिए तो भाई, मैं फिर कह रहा हूं आपको, अगर मुझे इसके बारे में कहा गया होता तो मैं सारे तथ्य लेके आके कम से कम कुछ उजागर भी कर सकता था।
हम्म।
मुझे तो आज महाराष्ट्र में चुनाव हो रहे उसके बारे में कहा गया, इसलिए मैं उसकी उसके बारे में बोलने के लिए आया था।
नहीं नहीं, वो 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 आपकी बात जायज़ है। नहीं, वो बात आपकी जायज़ है क्योंकि ये खबर।
मिल्की Milkipur का मुझे बताया होता तो।
ABP News आपको रखे आगे।